इस फिल्म की कहानी एक टीनेजर लड़की की है जो अलग-अलग अजीब तरीके यूज करके अपने आपको चरमसुख पहुंचाने का प्रयास करती है अब वो अपने मिशन में कामियाब हो पाई या नहीं आईए जानते हैं इस फिल्म का नाम है वेटलैंस इस फिल्म को देखकर उसे अपना बच्पन या दाता है जब उसकी मा उससे गंदे टॉलेट साफ करवाया करती थी दो रसल हेलन की मौप को साफ सफाई बहुत बसल थी और वो हमेशा हेलन को भी यही सब सिखाती रहती थी कहानी वापस प्रेजन में आती है जहां हेलन अपने पिछवारे से उस टॉलेट स्रीट को ऐसे साब करती है जैसे हम स्कूल में दूसर के बैक से अपना बेंस साब क्या करता था अगले सीन में हेलन किसी लड़के को सिड्यूस करते वे दिखाई दरती है वो उस लड़के से पूस्ती है क्या तुमें भूक लगी है वो लड़का भी शायद हलन के भूक और पैस को समझ चुका था दोनों बीच के किनारे जाकर एंज्यॉई करने लगते हैं क्योंकि वो लड़का बरगत के पेट के नीचे बेठे ववा बंगाली के पास जाकर चुरण नहीं लिया था तो जोश के मारे उसका शिग्रपतन हो जाता है और हेलन उसकी रबडी को हाथ में लपटते हुए अपने घर चली आती है काफी दर के बाद वो रबडी सूख जाती है और हेलन उस रबडी का गोला बना कर खा लेती है फिर वो अपने फीज से सारी सबजिया निकालकर अपने सार बाथों में लेडाती है जो आ एक के बाद एक बहुन सारी सबजियों को इस्तमाल करके चरमसुख प्राप्त करने की कोशिश करती है 37 साथ बहुन सारी सबजियों को नमबर भी दे रही होती है कि किस सबजी ने उसे कितना आनन्द दिया है दोस्तो हेलेन के मॉम डाट का अपस में डिवोस हो चुगा था और हेलेन चाहते थी कि वो दोनों फिर से एक हो जाए उसका एक छोटा भाई भी था जिसका नाम तर तोनी हेलेन की मॉम शांती पाने के लिए सबी प्रकार के धर्मों को अपना चुकी थी बट उन्हें किसी भी तरह की शांती प्राप नहीं हुई अंत में उन्होंने क्याथलिक धर्म को ही अपना लिया था एक दिन हेलेन की फ्रेंड कॉरिना उसे मिलने आती है बट हेलेन उसे काफी रूड लिविएप करती है अगले ही सिन में कॉरिना अपने वॉर्फेंड के साथ घपागप करती हुए दिखाई देती है घपागप करती हुए उसका बॉर्फेंड के था है कॉरिना क्या तुम मेरे पेट के उपर पौटी कर सकती हो ये सुनकर कॉरिना के दिमाग घुन जाता है बट यह उसके boyfriend की fantasy थी सो कॉरिना भी बिना डरी करे अपने बाबू को खुश करने के लिए pressure लगाती है और अपना सारा गोबर अपने बाबू के पेट के उपर ही निकाल देती है ए भगवान केसे केसे fantasies पाल रखे हैं लोगों ने अगले दिन ये top secret ना जाने के से कॉरिना के college में जंगल मिलगी किसी आपके तरफ फेल जाती है सबके सब उसका मजाक उड़ाने लगते हैं कॉरिना को लगा कि ये जरूर उसके चूतिय बाबू नहीं किया होगा वो अपने boyfriend फर खुब बरसती है और उसे breakup भी कर लगती है इसके बाद कॉईनार Helen के वीच अच्छी दोस्ती हो जाती है और दोनों एक दूसरे के best friend भी बन जाते हैं एक दिन Helen अपने पापा से मिलने उनके घर जाती है वो अंदर जाकर अपने पापा को काफी आवास लगाती है बट कोई जवाब नाम मिलने के कारण वो सिधे उनके bedroom में गुज़ आती है जहां उसके पापा किसी औरत के साथ पलंग तोड़ने में वीजी थे Helen को देखते ही उसके पापा चौक जाते हैं और कहते हैं कि अंदर आने से पहले अटलिस्ट कुंडी तो खड़काओ क्या तुम्हें इतना भी नहीं बता Helen को तभी अपना बच्चपन याद आता है जहां उसके पापा उसका जरावी ख्याल नहीं रखा लगते अगली सुबा Helen रेजर से अपनी शरीर के बालों की सफाई कर रहे होती है और जोज जोश में आकर वा अपने तबले पर ही रेजर चलाने लग जाती है और तभी अच्चानक उसका तबला कड़ जाता है और काफी खून भी बेहने लग जाता है Helen इस बारे में घर में किसी को भी नहीं बताती है और जैसे दर्स अपने कॉलेज पॉस भी है लेकिन कट जादा होने की वज़़े से उसको पिछवारे से लगातार खुन बेहरे होती है इसे देखकर वहां मौझूद सभी छिच्वारे लॉंडे यही साब लगाते है कि जरूर राज इसने अपना तबला बज़वाया है Helen कॉलेज से सीथा होस्पीटल जाती है और डॉक्टरों का अपने हाल के बारें बताती है डॉक्टरों भी Helen के पिच्वारे कर देखकर एक मिनिट के लिए सन रह जाते है और कहते हैं कि सिफ कट लगने के बज़़े से यह नहीं हुआ है तुम्हें तो इंफेक्शन भी हो रखा है वहां मुझुद एक नर्स Helen से ऑपरेशन की फॉर्मालिटीस पुरी करवा लेती है कुछ देर बाद Helen सोच में पढ़ जाती है कि जरूर यह सर्व उसी इंसान के बज़े से हुआ है जिसने सबसे पहले मेरे बाल काट रहते है कहानी फ्लाश्बैक में जाती है जो एक आदमी Helen से कहता है कि क्या तुमने अपने शरीर के बाल कभी नहीं काटे अगर तुम चाहो तो मैं तुमारे सारे बाल कार सकता हूँ अगले दिन Helen उस आदमी के घर पहुंसती है उसे लग रहा आता कि आज जरूर उसकी अच्छी तरह से मालिश होने वाली है वो Helen के कपड़े चेंज करवा कर उसे ऑपरेशन थेटर में ले जाता है Helen Robin को काफी गंदी-गंदी बातों के साथ अपने इन अश्रील फैंटेसीस बताने लगती है इसे बाहर खड़ी Robin की गल्फरेंड सुन लेती है और गुस्सा आओकर वहां से चली आती है Robin पूछता है कि ऑपरेशन से पहले तुम अपने पैरेंट्स को यहां बुलाना चाहोगी पहले तो Helen कहती है कि मेरे माबाप मर चुके है बर थोड़ी देर सोचने के बात उसे ख्याल आता है कि शायद मेरे हॉस्पिटल में अड्मिट होने की कवर सुनकर मेरे पैरेंट्स एक साथ यहां मुझसे मिलने आ जाए और दुवारा से एक हो जाए फिर Helen Robin को अपने पैरेंट्स का नंबर दे देती है और कहती है कि फ्रीश ट्राइक करना कि दोनों एक साथ ही यहां है उसके बाद Helen की ऑपरेशन शुरू हो जाती है अगले सिन में हम Helen और कॉरिना को एक साथ देखते हैं वो दोनों अपने पैर्ट में हाथ डाल कर नाचूरल सेंट का आनल ले रही थी तो रसल Helen नहीं उसे यह ग्यान पहला था कि नाचूरल सेंट को अपने बाड़ी पर लगाने से दुनिया का कोई भी मर्द खुद को उसके पास आने से रोक नहीं पाएगा तवी वह एक लड़का ग्लुकवंडी का स्टॉक ले कराता है उसे Helen नहीं बुलाया था Helen पैसे लाने अंदर चले जाती है उसके जाते ही कोई ना लपक कर उस लड़के के बगल में बैठ जाती है और निराश हो जाती है वो सोचने लगती है आरे मैंने तो काफी सारे नैचूरल सेंट अपने बॉड़ी पर लगाये हुए है फिर लड़का पिघल क्यों ने रहा इसके बाद हेलेन उस लड़के को गुवर्णी के पैसे दे रहती है और वो लड़का बाद से चला जाता है लड़के के जाने के बाद दोनों से लिया काफी नश्यवाजी करते है और दोनों एक साथ नहाने भी लगते है कहानी वापस प्रेजन में आती है जहां रॉबिन हेलेन को बता रहा होता है कि उसका ओपरेशन सक्सेस्पुल रहा हेलेन पूछती है कि क्या मेरे घर से मुझसे कोई मिलने आया है रॉबिन कहता है मैंने तुमारे पैरेंस को इनफर्म कर दिया था बट अभी तक कोई नहीं आया इसके बाद हेलेन रॉबिन से पूछती है कि मेरे कपड़े का है हेलेन कहती है कि रॉबिन प्लीस तुम मेरे पिछवारे के एक फोटो क्लिकर के मुझे दो ना मुझे देखना है कि आप मेरे पिछवारे की क्या हाल है पहले तो रॉबिन एसा करने से मना कर देता है बट हेलन के काफी रिक्वेस्ट करने पर वो मान जाता है रॉबिन जैसे ही तस्वीर लेने नीचे जूपता है कमर में दो-तिंग डॉक्टरस आजाते हैं और जैसे ही वो रॉबिन को खड़ी-कोटी सुनाने ही वाले होते हैं तभी हेलन की मॉम वहाँ पहुंच जाती है हेलन अपने मॉम को देकर काफी खुश होती है बट उसे इस बात का दुख भी था कि उसके पापा नहीं आये हेलन की मॉम उसके लिए एक पौदे का बीज लेकर आई थी जिसे हेलन ने अपने घर पर उगाया था उस दे बात हेलन की मॉम चली आती है हेलन की नजर खिटकी से बाहर बढ़ती है जहां उसे रॉबिन अपने गल्फरंड के साथ हसी मज़ा करते हुए दिखाए देता है ये सब देखका हेलन की पिछवारे में वापस से जलन होने लगती है खरान ना हो ये सब हेलन की एक सपना था थोई दे बात हेलन के पापा भी उसे मिलने आता है हेलन घड़ी के और देखने लगती है और सोश्ते की कास उसके मॉम भी जल्दी से जल्दी हाँ आ जाए ये सब सोश्ते सोश्ते वो इमाजिन करने लग जाती है कि उसके मॉम ड़ाट फाइनाली एक हो गया है और वो एक दूसरे को किस भी कर रहे हैं अब कहानी वापस से पास्ट में चली जाती है जहां हम देखते हैं कि हेलन को किसी का भी बैलन ना मिलने की बज़र से वो कुछ को साइडिस्फाय करने के लिए एक प्रोस्ट्यूर के पास आती है और रात बर दोनों एक दूसरे के तबले बज़वाते हैं अगली सुभा कहानी फिर से प्रेजिन में आती है जहां रॉबिन हेलन के साथ प्याद भरी बाते कर रहा होता है दोनों काफी उत्तेजित हो जाते हैं और रॉबिन फाइनाली हेलन को किस करने लग जाता है तब ही कबर में रॉबिन की गल्फरेंड आती है और अपने बॉल्फरेंड को किसी दूसरे लग की साथ चुम्मा चाटी करते हुए पगड़ लेती है एक बार फिर से हेलेन के अर्मान आसुए में प्याद से ही अपने लिए डॉमिनस का पीजा ओर करती है इसके बाद पीजा का इंतेजार करते हुए वह अपना पिछवाणा दिखाते हुए पुरे होस्पिडल में गस्त लगाने लग जाती है जब पीजा आता है तब वह उसके पैसे रॉबिन से ही वस्ल करवा लेती है और उससे भी पीजा खाने के लिए देती है दोनों पीजा खाने लग जाते है तब हेलेन रॉबिन से कहती है कि क्या तुम मेरी पीजा स्टोडी सुनना पसंद करोगे रॉबिन कहता है क्यों नहीं हेलेन कहती है एक बार दो लड़किया पीजा ओडर करती है और पीजा लेट हो जाने की बज़े से बोदो नों उस डेलिवरी बई की कंप्लेंड कर देती है उससे मैकर उस डेलिवरी बई ने उसके चार दोस्तों का मेयोनी जिस पीजा में मिला कर उन्हें दे दिया था जिससे खा कर उन्हें लेट को काफ़ी अजीब फील हुआ श्पीटल में ही रुखने के लिए वो रात में एक लोहे की हैंडल को अपने पीछवारे में घुसेल लेती है जिसकी वर से काफी खून बेहने लगता है तबी रॉबिन भी वहां आ जाता है और हेलेन को इस हालत में देखकर उसे जल्दी से ओपरेशन थेयर्टर में ले जाता है एक बार फिर से हेलेन का ओपरेशन किया जाता है और कुछ दिन बाद वह आपस से ठीक हो जाती है ठीक होने के बाद हेलेन अपने कपड़े पेंट कर घर जाते हुए रॉबिन को धूनने लगती है बट रॉबिन उसे कहीं नहीं दिखाई देता फिर वो रॉबिन को होस्पिरेल के बाहर धूनती है जहां रॉबिन चाई की दुकान पर चाई की चुस्किया लगा रहा था दोने एक दुसरे को किस करने लगते है तब हेलेन की नजर अपने पैरेंस पर बढ़ती है जो कि अब दुबारा से एक हो गये थे हैं जो पिर दुबारा से एक हो बाहर रॉब साथ मैं